नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, वजन बढ़ाना, खून की कमी, शारीरिक कमजोरी का घरेलू उपाय। हमारे द्वारा बताए गए उपायों में से सुबह खाली पेट चार किशमिश खाना बहुत ही फायदेमंद होता है, क्योंकि किशमिश में बहुत से ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही गुणकारी होते हैं। शायद आप नहीं जानते हैं कि किशमिश के सेवन से रक्त कमजोरी आदि तथा और उच्च की मात्रा बढ़ती है, जो कि आपकी सेहत के लिए काफी फायदेमंद होती है। किशमिश में भरपूर मात्रा में आयरन, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फाइबर पाया जाता है। साथ ही इसमें दूध में मौजूद हर तत्व पाया जाता है। आज हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसके सेवन करने से शारीरिक शक्ति के साथ कमर दर्द, जोड़ों में दर्द, खून की कमी को दूर करने में भरपूर मददगार है। इसे बनाने के लिए हमें आवश्यकता होगी किशमिश 100 ग्राम, शहद 100 ग्राम। इसे बनाने के लिए आप किसी बर्तन में शहद और किशमिश को डालकर इस तरह से हिलाएं कि शहद और किशमिश आपस में अच्छी तरह से घुल मिल जाएं। इस मिश्रण को एक कांच के जार में ढक्कन लगाकर दो दिन के लिए छोड़ दें। दो दिन के बाद आपकी चमत्कारी औषधि तैयार है। और अब आप जब भी इसमें से किशमिश को निकालें तो इसे थोड़ा हिला लें ताकि ये आपस में अच्छे से मिल जाए। और चार से आठ दाने किशमिश निकालकर रोज सुबह खाली पेट खाएं। इसके लगातार सेवन करने से शारीरिक शक्ति बढ़ती है। अगर कमर दर्द की शिकायत हो तो वो भी ठीक हो जाता है। खून की कमी और जोड़ों के दर्द को आदि दूर कर शारीरिक एनर्जी मिलती है। किशमिश खाने के फायदे आपके शरीर को स्वस्थ बनाने के लिए और दुबलापन हटाने के लिए किशमिश का सहारा भी लेना है। 50 ग्राम किशमिश रात को पानी में भिगो दें और सुबह भली प्रकार चबा चबा कर खाएं। दो तीन माह के प्रयोग से वजन बढ़ेगा। दोस्तों, किशमिश में कैलोरी की मात्रा बहुत ही अधिक होती है। सुबह के समय 25 से 30 किशमिश को गर्म पानी में धोकर अच्छे से साफ कर लें और फिर इसे कच्चे दूध में डाल दें। आधे या एक घंटे बाद किशमिश को दूध के साथ गर्म करके खाएं और ऊपर से दूध पी लें। इससे शरीर में खून बढ़ता है और ठंडक दूर होती है। पुरानी बीमारी, अधिक कमजोरी, लीवर की खराबी और बदहजमी दूर होती है। इसके अलावा दोस्तों, किशमिश खाने के बहुत से फायदे हैं, तो चलिए इनमें से कुछ विशेष फायदे मैं आपको बताती हूँ। किशमिश में वो सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं जो इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक होते हैं। ठंड में प्रतिदिन इसका सेवन करने से बैक्टीरिया और इन्फेक्शन से लड़ने में सहायता मिलती है। किशमिश में आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। प्रतिदिन पानी में भीगे हुए किशमिश खाने से शरीर में खून बढ़ता है और इस प्रकार एनीमिया से बचाव होता है। किशमिश में उपस्थित फ्रुक्टोज और ग्लूकोज बहुत ही अधिक मात्रा में ऊर्जा प्रदान करते हैं तथा सीमित मात्रा में इसका सेवन करने से कमजोरी नहीं आती और वजन भी बढ़ता है। किशमिश खाने से वजन बढ़ता है। किशमिश खाने से ब्लड बनता है और वायु, पित्त और कफ दोष दूर होता है और यह हृदय के लिए बहुत ही लाभकारी होती है।
किशमिश ऊर्जा और अन्य आवश्यक पोषक तत्वों का एक समृद्ध स्रोत है। किशमिश खाने से कब्ज के मरीजों को आराम मिलता है। अगर आपके घर में किसी को भी कब्ज है तो उसे किशमिश जरूर खिलाएं। वजन बढ़ाने के लिए भी किशमिश का सेवन किया जा सकता है। उम्र के हिसाब से अगर आपका वजन कम है तो किशमिश खाएं, जल्दी ही आपका वजन बढ़ने लगेगा। शरीर में खून की कमी को दूर करने के लिए भी किशमिश खाई जाती है। किशमिश में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है, जो शरीर में खून की मात्रा को बढ़ाता है। दोस्तों, एक बात का विशेष ख्याल रखें कि डायबिटीज के रोगी किशमिश से परहेज रखें। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।